हमें वो फिजिक्स का पीएचडी करने वाला हाई फाई स्कॉलर नहीं चाहिए MNS को, नॉर्मल बंदी चाहिए जो कंफर्टेबल हो, जो साहसी हो, जो ग्रुप में कंफर्टेबल हो। कलाम साहब यही, यही बात कहा करते थे कि पढ़ने वाले बच्चे तो पढ़ाई तो सब कोई कर रहा है, क्योंकि सिलेबस में ही नहीं है ये सब। हॉबीज एंड इंटरेस्ट का कोई सिलेबस बताया ही नहीं गया हमें ट्वेल्थ क्लास तक, हमें माइंड मैनेजमेंट का कोई सिलेबस बताया ही नहीं गया। लाइफ में हमसे गलती होती है, हमसे लाइफ में सबसे गलतियां होती हैं, बट हम अपने आप को माफ़ी नहीं कर रहे हैं। जिनमें सब कुछ थोड़ा थोड़ा पूछा जाता है, NEET की तरह नहीं है, जेई की तरह नहीं है, सब कुछ थोड़ा थोड़ा, इतने मार्क्स ले आए ओके है, ठीक है, कंफर्टेबल है। हमें वो फिजिक्स का पीएचडी करने वाला हाई फाई स्कॉलर नहीं चाहिए MNS को, नॉर्मल बंदी चाहिए जो कंफर्टेबल हो, जो साहसी हो, जो ग्रुप में कंफर्टेबल हो, जो कोऑपरेटिव हो, जो सेल्फलेस सर्विस दे पाए, जो रेंडर कर पाए समाज के लिए, दूसरों के लिए, जो बैटल फील्ड पे जब फॉरवर्ड लोकेशन पे भेजा जाए तो उसका डिसीजन मेकिंग स्ट्रांग हो, और लास्ट में सर्विस विद स्माइल हो। ये रिक्वायरमेंट है MNS की, बस इतनी रिक्वायरमेंट है। तो हमें फिजिक्स की पीएचडी नहीं करना, इतना पढ़ना ही नहीं है तुम्हें। You have to learn how to be very good human being in your life. हमें लाइफ में एक अच्छा इंसान बनने, बनना सीखना है, तो हमारी Life Style वैसे डेवलप करना है। तो 25% टाइम, मतलब 4 आवर्स को अगर रिसीव कर लेंगे, इससे ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं। बच्चा क्या कर रहा है, what now how student are engaged, वो क्या है, सामने स्क्रीन लगा लिया, वो सर सॉल्व करते जा रहे हैं फिजिक्स का न्यूमेरिकल, वाह मजा आ गया, जादूगर टीचर बन गए जादूगर। जो देख रहा है दिखने में बहुत अच्छा लग रहा है, और जब एग्जाम में आ रहा है तो कुछ नहीं हो रहा है। क्यों? क्योंकि वो ये प्रोसेस नहीं कर रहा है, वो रिसीव, रिसीव ज्यादा कर रहा है। वो रिसीव यहाँ पे क्या कर रहा है, बच्चे रिसीव कर रहे हैं 80%, खुद का काम क्या कर रहे हैं, ये काम नहीं कर रहे हैं। स्ट्रेटेजाइज करना है 25%, क्योंकि कॉम्पिटेटिव एग्जाम है, स्ट्रेटेजाइज करना पड़ेगा, सब कुछ नहीं पढ़ना है, थोड़ा थोड़ा पढ़ना है, जीके इंग्लिश भी पढ़ना है, इंटरव्यू स्किल्स भी डेवलप करना है, कम्युनिकेशन भी डेवलप करना है, फिजिकल फिटनेस भी डेवलप करना है। रूटीन में पूछ सकता हूं, I may ask in interview, tell me your routine of working days. आप बोलोगे sir I get up in the morning at 9 AM। अच्छा 9 AM पे तो कोई सेंटर खुलता ही नहीं आर्मी का, सब तो 9 AM छह, छह बजे खुल जाते हैं, 7 बजे लॉक हो जाता है, गेट बंद हो जाता है। और आप इंटरव्यू में क्या बोलते हो, I get up in the morning, क्योंकि मैं NEET एस्पिरेंट हूं तो मैं 9 बजे उठती हूँ, क्योंकि मैं 3 बजे तक पढ़ती हूँ। वाई? पढ़ना ही नहीं है 3 बजे तक, इतनी जरूरत ही नहीं है पढ़ने के लिए। आपने ओवर स्ट्रेस अपने आप को ओवर स्ट्रेस कर लिया है, तो ओवर स्ट्रेस नहीं करना है। 25% रिसीव करिए, 25% स्ट्रेटेजाइज करिए। सबसे ज्यादा क्या काम करना है, रिवाइज, ये करना है सबसे ज्यादा। अगर आप 8 आवर्स की सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, ठीक है, सालों से तुम्हारे जितनी आपकी एज होगी ना, लगभग 15 साल मेरा भी हो गया इसी लाइन पे, ठीक है। आप जैसे कितने बच्चे हैं जो MNS बन के निकल गए, लेफ्टिनेंट हैं या कैप्टन बनने वाले हैं, ठीक है। तो सालों से मैं सेमिनार्स में जाता हूँ, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में जाता हूँ, एनसीसी यूनिट्स में जाता हूँ, ठीक है, पैन इंडिया के बच्चों को देखता हूँ। मैं उनको एक ही बात का-, के, के लिए काउंसिल करता हूँ, अगर 8 आवर्स आप सेल्फ स्टडी, अगर 8 आवर्स आप टोटल स्टडी आवर्स आपके हैं, 4 आवर्स आपके रिवीजन के होने चाहिए, सेल्फ स्टडी के होने चाहिए, याद करने के लिए होने चाहिए। मॉर्निंग के 3 घंटे हो गए या 2 घंटे हो गए, 2 घंटे इवनिंग के हो गए।
तो make your life style rich, declutter your mind, dream big. पाँच हजार की नौकरी, अब बच्चे क्या होता है एग्जाम्स के साइड में पाँच हजार की कोई पार्ट टाइम जॉब मिल जाए, दस हजार की कोई मिल जाए, बीस हजार की कोई पार्ट टाइम जॉब मिल जाए, या पचास हजार की कोई पार्ट टाइम जॉब मिल जाए, या अस्सी हजार की कोई पार्ट टाइम जॉब मिल जाए, या गवर्नमेंट जॉब मिल जाए, तो हम अपना ड्रीम छोड़ देंगे MNS और उधर चले जाएंगे। लाइफ एक है, how meaningful you can contribute in your life. मेरी भी लाइफ एक है, मैंने भी दस साल वर्दी पहन के फोल्ड करके रख दिया। अभी right now my age is thirty three and I have produced more than five hundred officers in armed forces. तो मुझे लगता है लाइफ एक है, आप इसको कितना मीनिंगफुल बना सकते हो, आप इसको कितना मीनिंगफुल बना सकते हैं, ठीक है। तो थर्टी थ्री की एज में अगर मैंने ये हासिल कर लिया तो मैं भी ये आपसे उम्मीद कर सकता हूँ कि आप बीस साल की एज में या ट्वेंटी वन की एज में, या ज़्यादा बच्चों की एज अगर मैं बोलूँ तो सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन यही होगी ना, ठीक है। अगर ये आपकी एज है नाइनटीन, ट्वेंटी, ये आपकी एज, एज ग्रुप है। अब मैं आपको एक दूसरी एज ग्रुप बताता हूँ, ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी एट। ऊपर मैंने जॉब की वो भी लिख दिया, फिफ्टी के, सिक्सटी के, सेवेंटी के की नौकरी या एट्टी के की नौकरी। ये नहीं करनी है, लिख लो, अभी लिख लो। अब इधर देखो, ये नौकरी क्यों नहीं करनी है? क्योंकि you have decided for this prestigious career option to join military nursing service. तुमने डिसाइड किया ना, तुमने, तुमने डिसाइड किया ना, तो तुम कोई भी जॉब तो नहीं ज्वाइन कर लोगे, या आपको कहीं भी डिप्लॉय कर दिया जाएगा। फिफ्टी थाउजेंड की जॉब में क्या होता है? फिफ्टी थाउजेंड की जॉब का मतलब साल में कितने? सिक्स लैक्स। क्या अच्छी कार खरीद पाओगे? आगे अपनी फैमिली को बेहतर सर्व कर पाओगे? नहीं कर पाओगे, नहीं कर पाओगे। तो ये हमें नहीं करना है, कोई भी गवर्नमेंट जॉब हमें नहीं चाहिए। Grade B, grade C as a female नहीं चाहिए, नहीं तो दूसरों के हिसाब से चलना पड़ेगा, दूसरों की कमांड को फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। अब आपके ऊपर है कि आप कंधे पे सितारे पहन के दिन में फाइव हंड्रेड सैल्यूट्स लेना चाहते हैं, कंधे पे सितारे पहन के आप चाहते हैं कि मैं जब गेट से उतरूं तो कोई एएमसी का जवान मेरी गेट खोले और उसके बाद पैर पटक के बोले जय हिंद मैम, और उसके बाद एक ड्राइवर वो गाड़ी चला रहा हो, उसके बाद एक गेट खोलने वाला हो, उसके बाद फिर आप अंदर जाएं तो आपका वो ऑफिसर क्लास स्टेटस हो जहां पे आप सर्वेंट लीडरशिप दिखाएं, बॉस नहीं, मैनेजर नहीं। हमें कैसा चाहिए? सर्वेंट लीडरशिप वाला लीडर चाहिए जिसके अंदर सेल्फलेस सर्विस हो। This is how it is different from that NEET. यहाँ पे क्या चाहिए? यहाँ पे हमें सर्वेंट लीडर, दूसरों के लिए काम करना है। यहाँ हमें नोबल प्रोफेशन है जहाँ पे हम परहित सरिस धर्म नहीं भाई का एक इंटेंट होता है, दूसरों के लिए। हमेशा बोला गया दूसरों के लिए आप कितना कर सकते हो, बी हम्बल।
अभी एजुकेशन सिस्टम में क्या सिखाया गया, मेरे नंबर ज़्यादा आ जाए, मेरे दोस्त के नंबर ना आए, टांग खींचना सिखाया गया। अभी हमें क्या करना, फौज की रिक्वायरमेंट क्या है, बिल्कुल 180 डिग्री चेंज है। हमें क्या करना है, बैकअप करना है, सपोर्ट करना है। एक वो बंदी को जिसको थोड़ा नया, नई नई बंदी हॉस्टल में आई, उसको कॉप मोटिवेट करना है, काउंसिल करना है, उसको हाई हेलो करके उससे बात करना है, यार एक साल के लिए हम लोग साथ में मिलकर MNS की तैयारी करेंगे, एक साल में हम लोग यार ये Life Style चेंज करेंगे। During this process also you have time, unlike NEET, NEET वाला एस्पिरेंट कोई हॉबी और इंटरेस्ट डेवलप नहीं कर सकता। Here you have time where you can develop very good interest, very good hobbies in your life. Creative, go for creative hobbies. Interview में पूछा जाएगा, फाइनल इंटरव्यू में पूछूंगा, tell me your hobbies and interest, तो क्या बोलोगे? प्लेइंग लूडो, ऐसे कोट इसमें डाली, आंख बंद किया, ऐसे ऐसे ला के ऐसे कर दिया। Is it creative one? No. तो कोई बोलेगा कैरम खेलना, कोई बोलेगा लूडो खेलना, मम्मी के साथ लूडो खेलते हैं। हमें नहीं चाहिए ऐसी hobby interest. This is time when you can redefine your hobbies and interest. This is time when you can develop your attitude to the desired level. यही टाइम है जहां पे आप स्विमिंग या जितने लखनऊ जैसे शहर में आप रहते हो, इधर मल्टी एक्टिविटी सेंटर है, अपने हॉस्टल वार्डन से आप पूछोगे वो आपको बता देंगे this is time when you can redefine hobbies. और वहाँ फॉर्म दिया जाता है, तो फॉर्म में जब आप भरेंगे ये मेरी क्रिएटिव हॉबी है, फिजिकल फिटनेस, रीडिंग न्यूज़पेपर, ठीक है, या स्विमिंग या क्राफ्ट वर्क या gardening. Go for the creative interest and hobby life में। This is time when you can redefine hobbies and interest. Physics तो हर कोई पढ़ लेगा यार, फिजिक्स ही पढ़ना है तो फिर MNS की तैयारी क्यों कर रहे हैं, ठीक है। You have to be very good individual in your life. और लाइफ में जब आप अच्छे इंसान बन जाएंगे, कलाम साहब यही, यही बात कहा करते थे कि पढ़ने वाले बच्चे तो पढ़ाई तो सब कोई कर रहा है, क्योंकि सिलेबस में ही नहीं है ये सब। हॉबीज एंड इंटरेस्ट का कोई सिलेबस बताया ही नहीं गया हमें ट्वेल्थ क्लास तक, हमें माइंड मैनेजमेंट का कोई सिलेबस बताया ही नहीं गया। लाइफ में हमसे गलती होती है, हमसे लाइफ में सबसे गलतियां होती हैं, बट हम अपने आप को माफ़ी नहीं कर रहे हैं। तो लाइन लिखिए, forgive and you will be forgiven, forgive you will be forgiven. इसका क्या मतलब है? Forgive you will be forgiven, इसका मतलब यह है कि लाइफ में हमने गलतियां की होंगी, 16 17, वी आर ह्यूमन बीइंग, हमसे लाइफ में गलतियां होती हैं। हमने ये पहले ही कैरी फॉरवर्ड कर लिया, यार मैंने तो 16 साल में ये काम गलत कर दिया था, घर में मम्मी ने मना किया था फिर भी ये मुझसे गलती हो गई थी। कोई बात नहीं, हमसे लाइफ में गलतियां होती हैं, बट लाइफ में गल अपने आप को माफ़ करिए, अपनी नज़रों में खुद मत गिरिए। अपने आप को जब मिरर में मॉर्निंग में देखें तो सेल्फ एस्टीम डेवलप करिए, सेल्फ अफर्मेशन डेवलप करिए, be positive for yourself कि मैंने यार MNS करियर ऑप्शन चुना है, मुझे देश को सबसे बेहतर तरीके से मैं कैसे सर्व कर सकती हूँ, मुझे लगता है यही वर्दी है पीच कलर की जिसमें मैं जाके कर सकती हूँ, या मैं ऑलिव ग्रीन पहन के कर सकती हूँ, या मैं सेना में जाके कर सकती हूँ। मेरा ये इंटेंट है, क्योंकि हर बच्चे पैसे के लिए नहीं जाते MNS, बट वो एक बार उनका एक सपना है, उनका एक जज्बा रहता है यार यूनिफॉर्म में वो, वो चीज़ चाहिए उनको। वो जब पासिंग आउट परेड में यूनिफॉर्म में जब पेरेंट्स आएंगे, मम्मी इधर और पापा इधर, वो कंधे पे सितारे लगा के वो सेल्फी डालनी, इसलिए वो ज्वाइन कर रहे हैं, इसलिए वो तैयारी कर रहे हैं बच्चे।
क्योंकि मैं तो कोई स्टेट ऐसा बचा नहीं जहाँ के बच्चों से इंटरेक्ट नहीं करता हूँ। Let it be Kerala, Karnataka, let it be Jammu, Himachal या पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, कहीं का भी हो, असम हो, बंगाल हो, सब जगह के बच्चों से मैं इंटरेक्ट करता हूँ। यूपी बिहार तो है ही। तो आपको ये ध्यान रखना है कि अभी it is very tender age. अब उन बच्चों के लिए बोल रहा हूँ जो एंजाइटी ले लेते हैं, 17 की एज, अरे यार नहीं होगा तो क्या होगा, अगर ऐसा होगा तो क्या होगा, तो वो जिंदगी में उन्होंने क्या किया, इफ लगा दिया। तो अभी इफ को रिमूव करो और इफ की जगह पे इंक्वायरिंग एटीट्यूड डेवलप करो लाइफ में। ये नहीं होगा तो क्या होगा, अरे कोई बात नहीं यार, 16 17 की एज में आपने तैयारी शुरू कर दी, यही क्या बात है, कम है। अब इस एज तक आपके पास टाइम है, ये मैं आपको बताना चाह रहा हूं, कोई जल्दबाजी नहीं करेगा। लास्ट आपका ये क्लियर है, आपको विजन क्लियर होना चाहिए, कोई जल्दबाजी नहीं है। जिन घरों में जल्दी शादियां कर दी जाती हैं, it is your life, you have to take decision, ठीक है, क्योंकि शादी तो मम्मी पापा कर देंगे, बट सर्वाइव किसको करना पड़ेगा, आपको करना पड़ेगा। You have to take decision, you have to, to be bold. और ये तपस्या का टाइम है जहां पे आप क्लियर हो जाइए, आप घर में एकदम क्लियर करिए। अब आप ही की गोल सेटिंग नहीं, इसको गोल सेटिंग बोलते हैं हम, ये गोल सेटिंग बोलते हैं। अब आप ही की गोल सेटिंग नहीं है, पापा पूछ रहे हैं, कंफ्यूज हैं, हाँ कर लेंगे, लगता तो है MNS क्वालिफाई हो जाएगा, लो डाउट क्रिएट हो गया। You have to be clear. पापा को बोलो my mindset is very clear, मुझे MNS ही जाना है, उसी के सपने देखने, वही इस बार बार विजुलाइज करना है। It is power of rethink, इसको बोलते हैं power of rethinking, power of, power of visualising इसको बोलते हैं। तब लॉ ऑफ अट्रैक्शन भी काम करना शुरू कर देता है। कौन सी ऐसी बात है जो तुमने सोचा और बार बार सोचा और अच्छे से सोचा, तो नेचर, एनवायरनमेंट सब तुम्हें सपोर्ट, कायनात सब, सब कोई सपोर्ट करने लगता है, तुम्हें वो चीज़ हो जाता है। मैंने खुद डिसाइड किया, मैंने खुद देखा है, हमने, हमें डिसाइड करना था नॉर्थ इंडिया में एक्सपर्टीज गेन करनी है, मैंने पोस्टर लगा के कोचिंग खोली थी, एक अकेला मैं इंटरव्यू टेक्निक्स पे डील करता था, और हमने डिसाइड किया था कि एक दिन हमें इंडिया का नंबर वन बनना है, बन गए। तो आप डिसाइड कर लो, तो इसको क्या बोलते हैं, गोल सेटिंग। ये गोल डिसाइड कर लो कि मुझे ये करना है, ये विजन क्लियर है मेरा, दाएं बाएं नहीं होना है। सब डिस्ट्रैक्ट करेंगे, वो बुआ का लड़का बोलेगा यार मैं तो NEET के लिए तैयारी कर रहा हूँ, वो बगल वाला कोई बोलेगा मैं तो एनडीए के लिए तैयारी, बायो बैकग्राउंड की हूँ फिर भी मैं एनडीए की तैयारी कर रही हूँ, कोई कुछ और बोलेगा, कोई बैंकर बनना चाह रहा होगा, कोई सीए की तैयारी कर रहा होगा, कोई क्लैट की तैयारी कर रहा होगा। तुमने डिसाइड किया ना, तो तुम्हारी लाइफ तुम्हें यहाँ लेके आई है ना, ईश्वर है वो तुम्हें ड्राइव कर रहा है, उसका भी मन है कि तुम ये करो, करना है, खत्म बात। जब आप छुट्टियों में जाएं तो लोग आपको मोटि-, आपसे मोटिवेशन के लिए आए, आपसे टिप्स लेने के लिए आए कि लीडरशिप आप बताइए, मुझे सिखाइए, दीदी मुझे ये टिप्स दीजिए। सिविल में तो नहीं होगा।